Hello एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूं बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के मॉक टेस्ट का डे 44। I hope कि फ्रेंड्स आप लोगों ने बाकी के पार्ट्स को जरूर देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, आपको सारी वीडियो की लिंक एक साथ मिल जाएगी। इस वीडियो में जो भी मैं 50 क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा वो एकदम से बीपीएसएससी के पैटर्न पे बनाया गया, जो कि आपको एग्जाम्स वाली फीलिंग इस वीडियो को देखने में देगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण किसने किया था? प्रत्येक क्वेश्चन के लिए हमेशा की तरह आपको पाँच सेकंड टाइम मिलेगा, तो आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए नरसिंह देव प्रथम। ठीक है friends, option A right answer हो जाएगा। मैं आपको बता दूं, नरसिंह देव जो प्रथम थे वो पूर्वी गंग वंश के एक राजा थे, जिन्होंने उत्कल या फिर आप उड़ीसा कह सकते हो, उड़ीसा पर इन्होंने 1228 से लेकर के 1268 ईस्वी तक शासन किया था। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए याद रखना है, काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है। अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज आपको करता है नरसिंह वर्मन, तो इनके बारे में आपको बता दूं, नरसिंह वर्मन प्रथम जो थे वो महाबली जो पुरम है वहाँ के एकास्मिक मंदिर का निर्माण इन्होंने कराया था, ये भी पूछा जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, और नरसिंह वर्मन प्रथम ही वो व्यक्ति था जिसने पुलकेशिन द्वितीय को हराने के बाद वातापिकोड की उपाधि को धारण किया था। क्लियर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए। आपको एक्स्ट्रा जानकारी आपको इसके बारे में रखनी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बनता है। भारत में ब्रिटेन की तरह शिक्षा के मानकों की वृद्धि करने के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सर्जेंट आयोग। ठीक है फ्रेंड्स, सर्जेंट आयोग के बारे में आपको बता दूं कि 1944 में शिक्षा के स्तर में समृद्ध करने के लिए जॉन सर्जेंट की अध्यक्षता में सर्जेंट कमीशन की स्थापना की गई थी। सर्जेंट कमीशन का लक्ष्य था भारत का शैक्षिक पुनर्निर्माण करना। एक चीज़ आपको और याद रखना है कि सर्जेंट आयोग में 6 वर्ष से लेकर के 11 वर्ष के आयु वर्ग के जो भारतीय बच्चे थे उनको मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा इसमें देना था। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आपको बाकी ऑप्शंस के बारे में थोड़ी सी बता देता हूँ। जैसे कि देखिए हंटर आयोग, जो हंटर आयोग था इसका गठन क्यों किया गया था? हंटर आयोग का गठन अठारह सौ बयासी ईस्वी में किया गया था शिक्षा के विकास का अध्ययन करने के लिए कि भारत में जो शिक्षा वो उसका विकास किस तरह से हो रहा है उसके बारे में अध्ययन करने के लिए हंटर आयोग का गठन किया गया था। और अगर विटले आयोग के बारे में बात करें तो विटले आयोग का गठन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, सॉरी हाँ उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में इसका गठन किया गया था श्रमिकों की स्थिति पर विचार करने के लिए। तो इन सारे पॉइंट्स को याद रखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना, और आज की इस वीडियो का टारगेट लाइक रखता हूँ 28 लाइक का, आपको 28 लाइक तो करना ही है। ओके फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न बनता है कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के संदर्भ में कथनों पर विचार करना है। तो first point, second point, third point आपके सामने दिया गया, आप इसको पढ़कर राइट आंसर गेस करने की कोशिश करें। और हमसे पूछा यह गया है कि सही कथन का चयन करना। ठीक है, तो आपका समय शुरू होता है अब।
तो फ्रेंड्स आई होप कि आप लोगों ने राइट आंसर गेस कर लिया होगा। मैं आपको बता दूं इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, केवल तीन यहाँ पे जो दिया गया पॉइंट तीन, ये बिल्कुल करेक्ट है। तो इसके बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पिट्स इंडिया एक्ट जो सत्रह सौ चौरासी था, इसका मुख्य जो महत्वपूर्णता थी वो क्या थी। इसमें दो कारण जो थे वो सबसे महत्वपूर्ण थे। जो पहला कारण था कि भारत में कंपनी के क्षेत्र पहली बार भारत में ब्रिटिश संपत्ति कहलाएंगे, जो कि ऑप्शन आप जो तीन में दिया गया भारत के कंपनी क्षेत्र पहली बार भारत में ब्रिटिश संपत्ति कहलाए, ये पॉइंट राइट हो जाता है फर्स्ट पॉइंट के अनुसार। अगर सेकंड मैं आपको बताऊं जो सेकंड महत्वपूर्णता थी वो क्या थी कि ब्रिटिश सरकार को भारत में कंपनी के मामले और उनके प्रशासन पर सर्वोच्च नियंत्रण दिया गया था। तो यहाँ पे ये कहीं डिस्कस नहीं किया गया, आपको याद रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं कि फर्स्ट और सेकंड गलत क्यों है। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट पॉइंट गलत क्यों है, इसने बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में पदनामित किया था। तो ये पॉइंट गलत है क्योंकि पिट्स इंडिया एक्ट के तहत ये नहीं हुआ था। ये सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल कहा जाने लगा था। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, ये रेगुलेटिंग एक्ट के तहत हुआ था, ना कि पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। ठीक है, और अगर सेकंड पॉइंट की बात करें तो सेकंड पॉइंट में क्या होना चाहिए कि कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना उपलब्ध कराई गई थी, जो कि पिट्स इंडिया एक्ट के तहत नहीं हुई थी, वो सत्रह सौ चौरासी में हुआ था, सॉरी सत्रह सौ चौहत्तर में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन सारे पॉइंट्स को आपको याद रखना है। हो सकता है कि कोई एक डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि फिलॉसफी ऑफ बॉम्ब किसने लिखी थी। ये काफ़ी प्रसिद्ध पुस्तक है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भगवती चरण बोहरा। इसके बारे में आपको बता दूं कि बम का दर्शन, ठीक है, फिलॉसफी ऑफ बॉम्ब जो है, बम का दर्शन स्वतंत्रता के लिए भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान क्रांतिकारी स्थिति के मसौदे का प्रसिद्ध बयान था, जो कि भगवती चरण बोहरा ने चंद्रशेखर आजाद और यशपाल के साथ पूरी चर्चा के बाद इसको लिखा था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या, किसने लिखा था? भगवती चरण बोहरा ने। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे जो भी मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ आपको बीपीएसएससी के पैटर्न पे कराया जा रहा है, ना कि किसी और चैनल में आप जाकर देख सकते हो। बस आपको सिंपल लग रहा है कि यार प्री का वो लोग करा रहे हैं, तो वैसा यहाँ पे नहीं हो रहा है। ठीक है, आपको अगर पढ़ना है तो मन से पढ़ो, सेम टू सेम क्वेश्चंस आपको इसी तरह के देखने को मिलेगा, तो आप हमारे साथ रेगुलर प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बनता है, मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब हुई थी? आपको बताना है कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो बात करते हैं करेक्ट आंसर का, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, सोलह मई अठारह सौ चौरासी ईस्वी को इसकी स्थापना की गई थी मद्रास महाजन सभा की। अब आपके दिमाग में एक चीज़ तो जरूर आ ही रहा होगा कि इसकी स्थापना हुई थी तो किसके द्वारा हुई थी, तो वो भी मैं आपको बता दूं कि इसकी स्थापना जी सुब्रमण्यम अय्यर और साथ ही साथ में एम वीर राघवाचार्य के साथ मिलकर के दो लोगों ने किया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे सोलह मई अठारह सौ चौरासी को। क्लियर। देखिए एक चीज़ में आपको याद आया कि 16 मई क्या होता है, ये भी आप याद रखो, 16 मई को सिक्किम दिवस मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पॉइंट्स दिए गए हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। अब आपके सामने पॉइंट दिए गए और आपको बताना है कि सही कथन इसमें से कौन सा है। तो आपका समय शुरू होता है अब। तो I hope कि फ्रेंड्स आप लोगों ने इसका राइट आंसर गेस कर लिया होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एक और तीन यहाँ पे जो दिए गए पॉइंट्स, फर्स्ट और थर्ड, ये पॉइंट सही है। तो चलिए बात करते हैं कि सही है तो क्यों सही है। देखिए सत्येंद्र जो नाथ टैगोर थे अट्ठारह सौ अड़सठ में पहली भारतीय जो थे वो पहली सी आई सी एस अधिकारी बने थे, जो कि पॉइंट सही है। तो आपको इसमें क्या याद रखना है कि अट्ठारह सौ अड़सठ में पहली जो भारतीय आई सी एस थे कौन थे, सत्येंद्रनाथ टैगोर। ये डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकते हैं, तो याद रखेंगे। ठीक है, यहाँ देखिए थर्ड पॉइंट क्यों सही है, क्योंकि यहाँ पे टीवी मैकाले पहले कानून सदस्य थे, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। टीवी मैकाले 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत पहले विधि जो सदस्य बने थे, तो ये पॉइंट्स भी सही है। अब हम लोग बात करते हैं कि सेकंड और फोर्थ गलत क्यों हो रहा है। चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले सेकंड पॉइंट की बात करते हैं। लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सबसे पहले स्थानीय अदालतों की स्थापना की थी, जिन्हें मुंसिफ कोर्ट कहा जाता था, जिसमें भारतीय की अध्यक्षता की थी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे होना चाहिए था लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने नहीं की थी। इसकी स्थापना जो की थी किसने की थी, मैं आपको उसके बारे में बता दूँ, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स ने, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स ने की थी। तो यहाँ पे थोड़ा सा सुधार होना चाहिए था। ठीक है, अब अगर फोर्थ पॉइंट की बात करें तो फोर्थ पॉइंट में क्या दिया गया कि चार्ल्स विल्किंस ने पहली बार रामायण को अंग्रेजी में अनुवाद किया था। तो यहाँ पे देखिए रामायण का अनुवाद नहीं किया था, भगवत गीता का अनुवाद किया था चार्ल्स विल्किंस ने लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स के शासनकाल में। क्लियर फ्रेंड्स, तो इन सारे पॉइंट्स को आपको याद रखने हैं। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट्स देखिए क्या है, अट्ठारह सौ सत्तावन के संग्राम में निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किससे पुनः अधिकार किया था? तो फ्रेंड्स बात करते हैं राइट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि दिल्ली पर अधिकार किया था अंग्रेजों ने सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन के बाद। तो अब देखिए मैं आपको इसके बारे में अच्छे से बताने की कोशिश करता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए हुआ कुछ ऐसा था कि 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ के जो सिपाहियों ने थे, सिपाही जो थे उन्होंने विद्रोह किया और उसके बाद अपने अधिकारी को गोली मार दी थी। और उसके बाद क्या किया कि कैद खाने में घुस करके अपने जो साथी जो कैद थे उनको तो रिहा कर लिया। रिहा करने के बाद वो दिल्ली की ओर चल पड़े। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद वहाँ पे दिल्ली जाने के बाद 12 मई, ठीक है, 12 मई अठारह सौ सत्तावन को वहाँ पे जो दिल्ली का वो राजा कौन था? बहादुर शाह जफर, उसको शासन बनाया गया, ठीक है, सुल्तान बना दिया गया। और लॉर्ड कैनिंग जो थे, लॉर्ड कैनिंग ने दिल्ली पर अधिकार करने के लिए आदेश दिया अपने सिपाहियों को और सेना दिल्ली भेज दी थी। और उसके बाद क्या हुआ कि कुछ दिन तक यहाँ पे बहुत मतलब जो भी चलना चला और 14 सितंबर को तकरीबन छः दिनों तक भीषण युद्ध के बाद विद्रोहियों ने आत्मसमर्पण कर दिया था, जो कि जेल से भागे थे, ठीक है। और आत्मसमर्पण करने के बाद जो दिल्ली था वो वापस अंग्रेजों के कब्जा में आ गया था। तो इस तरह से होता है इस क्वेश्चन का right answer option C. Clear. तो आई होप कि आपको ये सारे फैक्ट्स समझ में आ गई होंगी। अगला प्रश्न बनता है कि इन प्राधिकरणों में से किसने स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल नियुक्त किया था? तो फ्रेंड्स बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि ब्रिटिश क्राउन, ठीक है। और इसके बारे में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके बता देता हूं ताकि आपको अच्छे से याद रहे। तो फ्रेंड्स जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हो गया था, लेकिन मैं आपको बता दूं कि भले ही वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत एक आज़ाद स्वतंत्र देश था, लेकिन फिर भी इस पर ब्रिटिश प्रभुत्व था, ठीक है। और इसके बाद क्या गया कि इसी के अनुसार ब्रिटिश जो क्राउन थे, ब्रिटिश क्राउन के अनुसार सी राजगोपालचारी को ब्रिटिश क्राउन द्वारा स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल के रूप में चुना गया था। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Option C. क्लियर। आगे देखिए अगला पॉइंट क्या बनता है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान बलबन किस राजवंश से संबंधित था? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, मामलुक वंश। देखिए फ्रेंड्स, मामलुक वंश जो था गुलाम वंश को ही कहा जाता था, कभी-कभी गुलाम ना लिख करके मामलुक वंश लिख देता है, तो आप उसको याद रखेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि बलबन के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स होते हैं एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। देखिए बलबन का सबसे पहले आपको याद होना चाहिए कि बलबन का जो वास्तविक नाम था वो क्या था, बहाउद्दीन, ठीक है। अब बा-, जो बहाउद्दीन था या फिर यानी कि बलबन जो था वो गद्दी पर, दिल्ली की जो गद्दी पर बैठते समय इसने गयासुद्दीन बलबन के नाम से बारह सौ छाछठ ईस्वी में, ये पॉइंट भी याद रखेंगे, बारह सौ छाछठ ईस्वी में ये गद्दी पर बैठा था, ठीक है। और इसे जिले इलाही, ध्यान रखेंगे एक उपाधि दी गई थी इसे जिले इलाही की उपाधि, सॉरी जिले, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, इन्हें जिले इलाही की उपाधि दी गई थी और साथ ही साथ उलूग खां की उपाधि भी इसको प्रदान की गई थी। क्लियर फ्रेंड्स। अब मैं आपको और पॉइंट्स बताता हूँ। देखिए बलबन जो था दरबार में सिजदा और पैबोस्त की प्रथा चलाने की शुरुआत इसने की थी। और एक चीज़ आपको याद रखना है कि बलबन ने पारसी रीति रिवाज पर आधारित नौरोज उत्सव का प्रारंभ किया था, जो कि डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछा जाता है। क्लियर। इन सारे पॉइंट्स को आपको अच्छे से याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, यानी कि पॉइंट्स ए और पॉइंट्स टू को आपको अच्छे से पढ़ना है और उसके बाद इसमें बताना है कि गलत वाक्य कौन सा है। ठीक है फ्रेंड्स, गलत कथन इसमें जो दिया गया उसको आपको चूज करना है।
तो आई होप कि आप लोगों ने इसका राइट आंसर गेस कर लिया होगा। देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे बोला गया था गलत चुनना है, तो यहाँ पे कोई भी वा-, जो वाक्य दिया गया फर्स्ट और सेकंड वो गलत नहीं है। तो गलत क्यों नहीं है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए 1835 के अधिनियम से अंग्रेजी को अस-, अपने स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा का माध्यम बनाया गया था, जो कि आपको भी पता है, बिल्कुल करेक्ट पॉइंट है। ठीक है, लॉर्ड मैकाले के अनुशंसा पर लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने उस समय इसका शासनकाल था और अंग्रेजी को स्कूलों और कॉलेजों में अंग्रेजी का माध्यम बनाया गया था। ये तो पॉइंट्स राइट है। सेकंड पॉइंट क्या बनता है कि अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच ने भारत सरकार के जनता के लिए शिक्षा की जिम्मेदारी संभालने के लिए कहा था। तो ये पॉइंट्स भी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि वुड डिस्पैच जो था वो अठारह सौ चौवन से ही रिलेटेड था और लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ये आया हुआ था। तो ये पॉइंट्स भी करेक्ट है, इसलिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि इनमें से कोई भी ऑप्शन गलत नहीं है, दोनों ऑप्शन सही है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अगला प्रश्न क्या बनता है कि भारत में सोने के सिक्के जारी करने के लिए सबसे पहले राजा कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, इंडो ग्रीक। ठीक है, इंडो यूनान भी कभी कभी देता है, उसको आपको याद रखना है, हिंद यूनान। ठीक है, भारत में सोने के सबसे पहले जो सिक्के जारी किए थे इंडो ग्रीक ने जारी किया था। और ऐसे अगर पूछ ले कि सर्वाधिक सोने के सिक्के किसने जारी किए तो वहां पे कुषाण आंसर हो जाता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Option A. Clear friends, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि किस चार्टर एक्ट से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त हुआ था? तो इसका राइट आंसर है option number C, charter act 1833 के तहत। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बनता है निम्नलिखित में से किस वर्ष में विजयनगर साम्राज्य का शासन कृष्णदेवराय के अंतर्गत आया था? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 1509 ईस्वी में कृष्णदेवराय के शासन काल जो था ये स्टार्ट हुआ था। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि विजयनगर साम्राज्य जो था वो आपको पता है कि 1336 ईस्वी में हरिहर और बुका के द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक है, मैं आपको बता दूं सबसे पहले आपको एक चीज़ याद रखना है कि 1509 में जो ये कृष्णदेवराय के हाथ में शासन काल आया था ये किसके पुत्र थे? तो तुलु देवराय के पुत्र थे। तो यानी कि ये तुलु वंश का एक महानतम शासक था, ये भी याद रखना है। पूछा जा सकता है कि विजयनगर साम्राज्य में कृष्णदेवराय का संबंध किस वंश से था? तो ये तुलु वंश का एक महान शासक था। क्लियर फ्रेंड्स, आगे देखिए। अब मैं आपको बता दूं कि जो कृष्णदेवराय थे, कृष्णदेवराय हिंदुओं और मुसलमान दोनों को अपनी सेना में भर्ती किया था ताकि अपने साम्राज्य को मजबूत कर सके। ठीक है, और कृष्णदेवराय बाबर के समकालीन थे। ठीक है, ये पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट है, बाबर के समकालीन थे। और बाबर ने अपने आत्मकथा यानी कि बाबर के आत्मकथा का नाम क्या था? बाबरनामा। बाबरनामा में कृष्णदेवराय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली बताया है किसने? तो बाबर ने। ठीक है फ्रेंड्स, इस चीज़ को याद रखेंगे। और कृष्णदेवराय के शासनकाल को तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग के नाम से भी जाना जाता है। तो इन सारे कंक्लूजन्स को आपको अच्छे से याद रखने हैं। क्लियर, आगे बढ़ते हैं।
अगला पॉइंट देखिए क्या बनता है। नेक्स्ट पॉइंट है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप पॉइंट्स ए पॉइंट्स बी आपको अच्छे से पढ़ना है और उसके बाद आपको बताना है कि उपरोक्त दिए गए कथनों में से कौन सा सही है। ठीक है, तो बात करते हैं इसके राइट आंसर का। तो राइट आंसर की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं पॉइंट्स ए आखिर क्या कह रहा है। तो पॉइंट्स ए में लिखा गया कि नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय पाल राजवंश द्वारा स्थापित किए गए थे। देखिए ये तो गलत हो जा रहा है। क्यों गलत हो जा रहा है? क्योंकि नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये कुमार गुप्त के द्वारा, यानी कि गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त के द्वारा स्थापित की गई थी और विक्रमशिला विश्वविद्यालय पाल राजवंश द्वारा स्थापित किए थे, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो थे पाल वंश के सबसे महान शासक धर्मपाल के द्वारा स्थापित की गई थी। तो पहला पॉइंट तो गलत हो जा रहा है इस वजह से। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट से अगर बात करें कि दोनों विश्वविद्यालय भारत में बौद्ध शिक्षा के सबसे महत्वपूर्ण केंद्रों में से एक थे, तो ये पॉइंट्स राइट है, यानी कि हमारा बी जो है ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, केवल दो सही है। क्लियर फ्रेंड्स, इन चीज़ को याद रखेंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ आगे बढ़ने से पहले, हम लोगों ने यहाँ पे बात किया था पाल राजवंश के बारे में। तो पाल राजवंश से एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि ओदंतपुरी के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण किसने कराया था? तो याद रखेंगे पाल वंश का एक शासक थे देवपाल, उन्होंने ओदंतपुरी जो कि बिहार में पड़ता है, बिहार के, बिहार में पड़ता है और यहाँ पे ये प्रसिद्ध बौद्ध मठ की स्थापना कराई थी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि निम्न को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए इसका राइट आंसर I hope कि आप लोगों ने गेस कर लिया होगा। मैं आपको बता दूं सबसे पहले दांडी यात्रा। देखिए दांडी यात्रा जो थी वो महात्मा गांधी जी के द्वारा 1930 में, यानी कि 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया गया था और 24 दिन पैदल चलने के बाद 6 अप्रैल 1930 को ये दांडी पहुंचे थे। और सेकंड पॉइंट क्या है, साइमन कमीशन। तो सेकंड पॉइंट आपको याद रखना, साइमन कमीशन का गठन भारत में 1927 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, और थर्ड पॉइंट क्या दिया गया, पूना समझौता। तो पूना समझौता या फिर इसको पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं, जो कि 24 सितंबर, ये पॉइंट भी याद रखेंगे कब हुआ था, 24 सितंबर 1932 को। ठीक है, और गांधी इरविन जो समझौता हुआ था ये 1931 को हुआ था, 5 मार्च 1931 को। अब इसको कालक्रम के अनुसार आप सजा कर देखो क्या पहले आता है, पहले 1927 यानी कि 2 1 2 1 और उसके बाद 4 3, 2 1 4 3, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि शिशुनाग जो राजवंश था ये किसके द्वारा परास्त किया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर बताने से पहले मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। देखिए शिशुनाग वंश की जो स्थापना की गई थी वो शिशुनाग के द्वारा 412 ईसा पूर्व में की गई थी और इसका अंतिम जो राजा था वो नंदीवर्धन था। नंदीवर्धन को किसने पराजित किया था? तो नंदीवर्धन को पराजित किया था महापद्मनंद, और महापद्मनंद ने इसको पराजित करके नंद वंश की स्थापना की थी। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अगला प्रश्न बनता है कि 1915-16 में दो होम रूल लीग किसके नेतृत्व में शुरू की गई थी?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि मुर्शिद कुली जाफर खां को बंगाल 1717 ईस्वी तथा उड़ीसा 1719 की सूबेदारी किस मुगल बादशाह ने मिली थी, कुछ मुगल बादशाह से मिली थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी फर्रुखसियर। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर आपको फर्रुखसियर का ईस्वी पता हो कि इसने कब से कब शासन किया था तो आपको डेफिनेटली इसका राइट आंसर बिल्कुल सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ती। देखो इसके शासनकाल कब था, 1713 से लेकर के 1719 तक। तो अब आप इसमें देख सकते हो 1717 1719 इसी में आ जा रहा है। ठीक है, तो फर्रुखसियर इसका राइट आंसर हो जाता है। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि सुगंध वृत्त, जिसको कहा जाता था करों को हटाने वाला, की उपाधि किस चोल शासक ने धारण की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चोल शासक राजेंद्र तृतीय ने। ठीक है friends, option number C correct answer होगा और इसे कुलोतुंग चोल प्रथम के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चित्तरंजन दास। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, चित्तरंजन दास ने लिखा था इंडिया फॉर इंडियंस। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, इंडिया फॉर इंडियंस पुस्तक जो थे चित्तरंजन दास ने लिखा था, लेकिन अगर इसी बात को हिंदी में बोला जाए भारत भारतीयों के लिए, तो ये एक नारा था जो कि आर्य समाज ने दिया था। तो देखना हिंदी अगर बोले तो आर्य समाज और इंग्लिश में वही पुस्तक हो जाता है, चित्तरंजन दास के द्वारा लिखी गई थी। क्लियर, अगला प्रश्न बनता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने गांधी इरविन समझौते को किस अधिवेशन में समर्थन दिया था? तो इस क्वेश्चन के बारे में तो ऊपर में लोग डिस्कस कर ही लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए 1931, क्योंकि गांधी इरविन समझौता हम लोगों ने ऊपर में डिस्कस किया कि 5 मार्च 1931 को हुआ था, तो 1931 के कराची अधिवेशन में जो कि समर्थन दिया गया था। अब मैं आपको बता दूं कि 1931 का जो कराची अधिवेशन था ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसमें पहली बार मौलिक अधिकारों के बारे में चर्चा की गई थी और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा ये अध्यक्षता की गई थी 1931 का कराची अधिवेशन। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट बनता है कि दिल्ली के उपराज्यपाल का पद निम्न में से किस अधिनियम के तहत आता है? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो फ्रेंड्स देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए दिल्ली प्रशासन अधिनियम 1936। क्लियर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल होते हैं वो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के संवैधानिक प्रमुख होते हैं और ये फर्स्ट टाइम सितंबर उन्नीस में स्थापित किया गया था, जब दिल्ली प्रशासन अधिनियम उन्नीस प्रभावी हुआ था। क्लियर। और ऐसे में बात यह आती है कि अगर वर्तमान में पूछ ले कि वर्तमान में दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है, तो आप सभी को पता होगा, क्योंकि दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल को हाल ही में तीसरी बार शपथ दिलाई है इनको किसने, श्री अनिल बैजल जी। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए बिल्कुल ये राइट हो जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को अभी तक कोई भी दिक्कत नहीं होगी और सभी चीज़ अच्छे समझ में आ रही होगी। और नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लग रही है और आप हमारा ये प्रयास आप लोगों को कैसा लग रहा है। कोई इंप्रूवमेंट चाहिए तो ज़रूर बताएं। अगला प्रश्न बनता है कि धन विधेयक का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 110। Clear friends, option C right answer हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं अनुच्छेद बाकी ऑप्शन जो यहाँ पे दिए गए हैं 112 और 111, ये क्या क्या है। 111 अनुच्छेद काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि आप सभी को पता है कि जो विधेयक होते हैं वो अलग-अलग सदन में पास होते हैं। तो सदन में दोनों संसदों के द्वारा, सॉरी, संसद में दोनों सदनों के द्वारा जो विधेयक पारित होते हैं वो राष्ट्रपति के पास भेजे जाते हैं और ये राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको स्वीकारता है या फिर अस्वीकार करके पुनर्विचार करने के लिए भेज देता है। तो इस पॉइंट को याद रखेंगे। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, अगर राष्ट्रपति उसको वापस भेज देता है कि आप इस पर पुनर्विचार करें, तो जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों उस पर विचार करने के बाद जब वापस उसको राष्ट्रपति के पास भेज दिए तो वो राष्ट्रपति उसको अस्वीकार नहीं कर सकता, उसको पास करना पड़ता है। तो ये पॉइंट दिए गए हैं अनुच्छेद 111 में, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये हो जाएगा। ठीक है, और अगर बात करें कि अनुच्छेद 112 क्या है, तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि प्रत्येक वित्तीय वर्ष हेतु राष्ट्रपति द्वारा संसद के समक्ष जो बजट पेश किया जाता है वो इस 112 में बात कही गई है। तो ये पॉइंट भी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए क्या है, क्षेत्रीय परिषद का निर्माण किस तरह से होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, संसद के अधिनियम से। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, क्षेत्रीय परिषद कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्षेत्रीय परिषद जो गठन होता है वो राष्ट्रपति के द्वारा होता है और वर्तमान में भारत में 5 क्षेत्रीय परिषद हैं जिसका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ठीक है, और क्षेत्रीय परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। क्लियर। और उपाध्यक्ष की बात करें तो संबंधित राज्यों के मुख्यमंत्री इसके उपाध्यक्ष होते हैं। इन सारे पॉइंट्स को याद रखेंगे। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्या क्वेश्चन बनता है कि राज्यपाल को उसके पद से हटाने के लिए राष्ट्रपति किससे सलाह लेता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। यानी कि राष्ट्रपति जो है वो राज्यपाल को हटाने के लिए किसी से भी सलाह नहीं लेता है। Option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या बनता है कि संवैधानिक प्रणाली के असफल हो जाने पर किसी राज्य के राष्ट्रपति शासन संविधान के किस धारा के अंतर्गत लागू किया जाता है।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद 356 के तहत लगाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारे संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल की बात की गई है, जो कि राष्ट्रीय आपात, वित्तीय आपात और राष्ट्रपति शासन। देखिए तीन सौ बावन जो होता है वो राष्ट्रीय आपात होता है और तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन होता है और 360 जो होता है वित्तीय आपात होता है। क्लियर? तो इन तीनों पॉइंट्स को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी चार भाषाएं सबसे बाद में जोड़ी गई थी? तो I hope कि आप लोगों ने इसका राइट आंसर गेस कर लिया होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि मैथिली, बोडो, संथाली और डोगरी, ये सबसे बाद में जोड़ी गई थी। हमारे आठवीं अनुसूची में कुल 22 भाषाएं हैं। ठीक है, 18 पहले जोड़ी गई थी और लास्ट में सबसे 4 ये जोड़ी गई थी। और ये किस अधिनियम के द्वारा जोड़ी गई थी ये आपको याद रखने हैं। तो ये जोड़ी गई थी बानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के तहत। क्लियर फ्रेंड्स, अब इसको याद करने के लिए छोटा सा मैं आपको तरीका बताता हूँ जो आप याद रख सकते हो। संडो बम, ठीक है, कौन सा बम? तो संडो बम। तो इस तरह से याद रखें, सन से संथाली हो जाएगा, डो से डोगरी हो जाएगा, ब से आप याद रखेंगे बोडो और म से मैथिली याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न बनता है कि हर दो वर्ष में राज्यसभा के कितने सदस्य सदन से निवृत्त होते हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, यानी कि कुल सदस्यों के एक बटा तीन जो सदस्य होते हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या बनता है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग कौन शुरू कर सकता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी होगा, बिल्कुल करेक्ट। क्योंकि मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए जो कि महाभियोग लगाया जाता है अनुच्छेद 61 के तहत, आर्टिकल 61 के तहत संसद के किसी भी सदन से, चाहे लोकसभा से या फिर राज्यसभा से, कुल सदस्यों के एक बटा चार सदस्य जो होंगे वो महाभियोग की प्रक्रिया को शुरू कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न क्या बनता है कि यदि कोई राज्य केंद्र केंद्रीय सरकार के निर्देशों का पालन न करे तो राष्ट्रपति क्या कर सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वह राज्य में संवैधानिक तंत्र को विफलता घोषित कर सकता है और राज्य के शासन पर उत्तरदायित्व संभाल सकता है, यानी कि राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि काली मिट्टी सामान्यतः नहीं पाई जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में काली मिट्टी नहीं पाई जाती है। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो इसमें पाई जाती है। और भी भाई कई सारे राज्य हैं, उनको याद करने के लिए एक छोटा सा ट्रिक होता है। एमपी में अखरोट गुम, उनको आप याद कर सकते हैं। मैं आपको अगले वीडियो में ट्रिक के माध्यम से समझा दूंगा। ठीक है, देखिए बात करते हैं काली मिट्टी के बारे में, तो काली मिट्टी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कपास के खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है और काली मिट्टी को रेगुड़ के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि काली मिट्टी का रंग काला किस वजह से होता है, तो इसका मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि टेटनीफेरस मैग्नेटाइट और जीवाश्म के कारण इसका रंग काला होता है। क्लियर, एक चीज़ और क्लियर करना कि इसमें किस मात किसकी अधिकता होती है, तो इसमें अधिकता होती है आयरन, चूना, एलुमिना और मैग्नीशियम का। इन चारों चीज़ों को याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बनता है कि देशांतर और अक्षांश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। ध्यान रखना गलत है। तो I hope कि आप लोगों ने इसका राइट आंसर गेस कर लिया होगा। देखिए मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो इसका ऑप्शन एक गलत दिया गया क्योंकि भारतीय मानक समय जो देशांतर है वो छह राज्यों से होकर गुजरता नहीं है, कुल पांच राज्यों से होकर के गुजरता है। और वो पांच कौन-कौन से राज्य उसके बारे में आपको बताता हूँ कि यूपी कॉमा, उस ट्रिक को भी आप याद रख ही लो यार, ट्रिक मैं आपको नहीं देना चाह रहा था क्योंकि एक वीडियो में बहुत सारे ट्रिक दे दूंगा तो आपको याद भी नहीं रहेगी। देखो यूपी कॉमा आप याद कर सकते हो किस तरह से ये आपके लिए यूजफुल होगा। देखो पांच राज्य मैंने आपको बताया, तो पहला तो यूपी हो गया, ठीक है यूपी। और सेकंड बात करें, सेकंड सी का मतलब छत्तीसगढ़, ओ का मतलब उड़ीसा और एम का मतलब आपको याद रखना है मध्य प्रदेश और ए का मतलब आंध्र प्रदेश, क्योंकि जो ये मा-, भारतीय मानक समय है इलाहाबाद जयपुर से होकर के गुजरता है इस तरह से, तो ये कुल राज्य इस तरह से पड़ते हैं, तो इस चीज़ को याद रखेंगे, कुल पांच राज्यों से होकर के गुजरता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे। अगर बाकी ऑप्शंस की बात करें तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरता है, ये तो पॉइंट्स करेक्ट है। बेंगलुरु चेन्नई की तुलना में अधिक दक्षिण में स्थित है, ये पॉइंट्स भी करेक्ट है क्योंकि आप मैप में देखोगे तो बहुत ईजिली आपको समझ में आ जाएगी। और सिक्किम के बारे में यहाँ पे दिया गया, सिक्किम में गुजरने वाला अक्षांश दशा, देशा, राजस्थान के भी होकर गुजरता, बिल्कुल करेक्ट है। देखिए कहने का मतलब ये क्या हुआ कि जो 27 डिग्री अक्षांश गुजरता है, जो इस तरह से गुजरता है, राजस्थान से जो अक्षांश गुजरता है वही सिक्किम में भी पड़ता है। ठीक है, सिक्किम आपको पता है तो सिक्किम में भी पड़ता है, तो इस तरह के आप याद कर सकते हैं इसको मैप के थ्रू देखकर। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि निम्नलिखित का मिलान कीजिए। किसके साथ मिलान करना है? बांध और नदियों के साथ मिलान करना है। तो चलिए फिर मैच करके देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हीराकुंड जो बांध होता है वो महानदी के, महानदी पर बनाया गया, तो ए का डी होना चाहिए। ए का फोर कहाँ मैच कर रहा है, यानी कि अरे यार ए बी सी तीनों में मैच कर रहा है। ओके, तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं ए के साथ फोर मैच कर रहा है। और अगर बांध के टिहरी बांध, टिहरी डैम भागीरथी पर बनाई गई है, यानी कि सी का दो के साथ मैच करना चाहिए, सी का दो के साथ मैच करना चाहिए। तो सी का दो के साथ मैच कहाँ कर रहा है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। ओके, और आगे देखते हैं।
देखिए अब हम लोग बात करते हैं पोंग बांध। पोंग डैम जो है वो ब्यास नदी पर बनाया गया, यानी कि बी का फर्स्ट होना चाहिए। तो बी का फर्स्ट कहाँ पे? तो बी का फर्स्ट यहाँ पे, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा ये बिल्कुल करेक्ट होगा। क्लियर फ्रेंड्स? तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी आप थीन डैम को याद रखें रावी नदी पर। एक छोटा सा ट्रिक मैं आपको यहाँ पर एक और शेयर करता हूँ। देखो आपको पता हो कि गैस का आदर्श जो नियम होता है क्या होता है, पीवी बराबर जो समीकरण होता है गैस का आदर्श समीकरण पीवी बराबर एनआरटी होता है, ये तो आपको पता होगा। देखो इसको आप याद रखोगे तो आपको ये थीन डैम और पोंग डैम में कंफ्यूज नहीं होगा। देखिए पी का मतलब पोंग डैम, वी का मतलब ब्यास, पोंग डैम ब्यास नदी पर, और एन तो आपको पता है कि ये कांस्टेंट आता है, इसको आप छोड़ दो, नेग्लेक्ट करो, और यहाँ पे आर और टी यानी कि रावी नदी पे थीन डैम बनाया गया। <laughs> बहुत ईजी, आप याद कर सकते हो। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि जायद के मौसम में निम्नलिखित में से कौन सी फसल उगाई जाती है? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जायद के मौसम जो होता है जिसमें जो फसल उगाई जाती है वो मार्च से जून के बीच उगाई जाती है, मार्च से जून। और इसमें कौन सा आएगा? मार्च जून में तरबूज। ठीक है, तरबूज, करेले और खीरा इसमें मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तरबूज और खीरे, खीरे तो आप याद रखो, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, मुदुमलाई जो पशु विहार है किस लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बाघ के लिए प्रसिद्ध है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि मुदुमलाई जो उद्यान है या फिर इसको वन्यजीव अभ्यारण्य कह सकते हैं, और इसको टाइगर रिजर्व भी घोषित किया जा चुका है, टाइगर रिजर्व घोषित किया जा चुका है, इसलिए ये बाघ के लिए प्रसिद्ध है। और मुदुमलाई पशु विहार कहाँ पे पड़ता है? तो इसको याद रखेंगे कि तमिलनाडु में पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला प्रश्न क्या बनता है कि किस ग्रह को शीतकालीन ग्रह के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बृहस्पति जो ग्रह है जुपिटर, इसको जाना जाता है शीतकालीन ग्रह के रूप में, क्योंकि इसका जो टेम्परेचर होता है, इसका जो तापमान है minus one forty eight degree C के साथ बहुत ही शीतकालीन हो जाता है, इस वजह से शीतकालीन ग्रह के रूप में जाना जाता है। इससे रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना कि इसके उप, उपग्रह कौन कौन से हैं। तो याद रखना सबसे पहला आता है गैनीमीड, जो कि हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह होता है गैनीमीड, और दूसरा यूरोपा, और तीसरा कैसिल्टो, ध्यान रखना कैसिल्टो। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में कोरियोलिस बल के बयान पर विचार करना है। तो आप पॉइंट्स को पढ़ेंगे और उसके बाद सही कोड का चयन करेंगे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है फ्रेंड्स, उपयुक्त सभी बिल्कुल करेक्ट हो सका, क्योंकि कोरियोलिस बल जो दबाव ढाल बल के लंबवत होता है, पॉइंट्स करेक्ट है। ऑप्शन बी दिया गया है कि यह ध्रुवों पर अधिकतम और भूमध्य रेखा पर अनुपस्थित होता है। ठीक है, और थर्ड पॉइंट क्या है कि यह हवा को उत्तरी गोलार्ध की दाएँ दिशा में और दक्षिणी गोलार्ध में बाएँ ओर मोड़ता है। तो ये पॉइंट्स बिल्कुल करेक्ट है, इस चीज़ को याद रखेंगे, थर्ड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा।
अगला पॉइंट क्या बनता है कि लूसी दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट किस द्वीप में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी इंडोनेशिया। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स कि कल के वीडियो में मैंने क्वेश्चंस पूछा था, क्यूज क्वेश्चन, उसके बारे में किसी ने भी कमेंट नहीं किया, यहाँ तक कि उस वीडियो के पे नीचे कमेंट किया ही नहीं है किसी ने। तो चलो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताओ कि इंडोनेशिया की राजधानी क्या है, इंडोनेशिया की मुद्रा क्या है। इन दो पॉइंट्स को सबसे पहले आप नीचे कमेंट करके बताओ, ठीक है। उसके बाद वीडियो को आगे देखना। अगला प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित नदियों में से किसे अर्धगंगा भी कहा जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा? अर्धगंगा के नाम से गोदावरी को जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अर्धगंगा या फिर इसको बृहद गंगा या फिर दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। और कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है, ये नासिक जिले के समीप त्र्यंबक गांव से निकलता है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित में से कौन यूरिया से संबंधित सही है, यानी कि यूरिया के बारे में जो भी पॉइंट्स यहाँ पे दी गई हैं वो सही है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयुक्त सभी सही हैं। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं कि कैसे सही हो रहा है। इनमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन होता है। अब आप कैसे जानो कि इसमें नाइट्रोजन हाइड्रोजन होता है कि नहीं होता है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है। तो यूरिया का फॉर्मूला को हम दो तरह से लिख सकते हैं, सी ओ एन एच टू का होल ट्वाइस, या फिर इसको आप इस तरह से लिखो N H two C O N H two. अब आप देखो कि यहाँ पर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है कि नहीं, तो नाइट्रोजन भी है और हाइड्रोजन भी है, तो आपका पॉइंट्स ए राइट है। सेकंड पॉइंट की बात करें तो यह एक कार्बनिक यौगिक है। कार्बनिक तो भाई कार्बन इसमें है तो कार्बनिक यौगिक तो होगा ही, ये पॉइंट्स भी राइट है। थर्ड पॉइंट क्या है कि ये पानी में आसानी से घुल जाता है, ये पॉइंट भी राइट है क्योंकि ये पानी में आसानी से घुल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे तीनों पॉइंट्स राइट दिया गया, इसलिए उपयुक्त सभी सही है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, आगे देखिए नेक्स्ट है कि अपने पर्यावरण के संबंध में जीवों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आई होप कि सभी लोगों ने इसका राइट आंसर जरूर किया होगा, इकोलॉजी। ठीक है फ्रेंड्स, पर्यावरण के संबंध में जीवों के अध्ययन को इकोलॉजी कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट है, किस चीज की उपस्थिति के कारण मानव शरीर उच्च वायुमंडलीय दबाव के तहत भी असंतुलित रहता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कोशिकाओं में तरल। ठीक है friends, option number D correct होगा। अच्छा, यहाँ पे बात कोशिका की आई तो मैंने कल की वीडियो में कोशिका के बारे में बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया था कि कोशिका की खोज, कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने की थी। ठीक है, कब? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। देखना यहाँ पे आप थोड़ा सा चीज़ अगर आप पहली बार देख रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जानने को मिलेगा।
देखिए कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने की थी, लेकिन अगर ऐसे क्वेश्चन पूछ ली कि जीवित कोशिका की खोज सबसे पहले किसने की थी, तो वहां पे आप गलत कर दोगे, क्योंकि ल्यूमेन हॉक ने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज की थी। तो अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ रहा होगा, तब रॉबर्ट हुक ने क्या किया था? तो रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी, लेकिन वो जीवित कोशिका नहीं थी, वो मृत कोशिका थी। तो ध्यान रखेंगे रॉबर्ट हुक ने सिर्फ ऐसे पूछे कि कोशिका की खोज किसने की थी, तो आपको वहाँ पे टिक करना रॉबर्ट हुक। ठीक है, तो इन सारे पॉइंट्स को याद रखेंगे। और मैं आपको बताया कि सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में ल्यूमेन हॉक ने खोज की थी जीवित कोशिका की खोज, और इसलिए इनको माइक्रोबायोलॉजी के जनक के रूप में भी जाना जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट देखिए क्या है, पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में विस्तृत होता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अगर आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ साइंस ले किया है तो आपको डेफिनेटली इसके बारे में अच्छे से पता होगा। देखिए क्या क्वेश्चन बोला जा रहा है कि पृथ्वी अगर चुंबकीय क्षेत्र है, तो मैं आपको सिंपल सा एक चुंबक लेकर समझाता हूँ। देखिए चुंबक मान के चलो कि ये नॉर्थ पोल हो गया और ये साउथ पोल हो गया, तो चुंबक जो विस्तारित होता है वो इस दिशा में होता है, इस तरह से निकल के इसमें जाता है, इस तरह से निकल के इसमें जाता है, ठीक है, और इधर से निकल के इसमें जाएगा, इधर से निकल के इसमें जाएगा, यानी कि इस तरह से होता है, साउथ से नॉर्थ, दक्षिण से उत्तर। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। क्लियर, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि सौर कोशिकाएं किसके सिद्धांत पर कार्य करती हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश वोल्टीय प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करती हैं। तो ध्यान रखना काफी अच्छा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न क्या बनता है कि अमोनिया एक, अमोनिया का एक गुण कौन सा है? इनमें से जो भी ऑप्शन दिया गया वो अमोनिया का एक गुण कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसके जलीय विलयन लाल लिटमस को नीला हो जाता है, यानी कि इसका जलीय जो विलयन है वो लाल लिटमस नीला हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, अगर ऐसे अगर बोल दिया तो इसका मतलब ये हुआ कि जो अमोनिया होता है वो क्षारीय होता है, तो क्षारीय होना चाहिए तो इसका पीएच वैल्यू कितना होना चाहिए? तो पीएच वैल्यू इसका होता है करीब करीब इलेवन पॉइंट समथिंग होता है, ओरिजिनल तो मुझे याद नहीं, इलेवन पॉइंट समथिंग होता है ये मुझे पता है। तो इस चीज़ को याद रखेंगे, क्षारीय होता है और इस वजह से यहाँ पे बोला जा रहा है कि लाल लिटमस नीला हो जाता है, क्योंकि जो क्षारीय होते हैं वो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे बाकी ऑप्शन जो दिए गए वो गलत है, क्योंकि ये जल में अविलय होता है, जो कि ये जल में विलय होता है, यहाँ पे गलत किया गया। और ये गंध रहित होता है, तो इसमें गंध होता है, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए क्या है कि किसी आदर्श द्रव की श्यानता कितनी होती है?
तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, किसी आदर्श द्रव की जो विस्कोसिटी होती है वो शून्य होती है। और यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको जानना होगा कि श्यानता की एसआई यूनिट क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि श्यानता की जो एसआई यूनिट होता है उसको हम लोग कहते हैं डेका पॉइज या फिर पॉइजली या फिर पास्कल सेकंड, इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन में दे सकता है। और इसको सूचित किससे किया जाता है? तो डिनोट किया जाता है नीटा से, इसको नीटा कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ नीटा, तो याद रखेंगे नीटा से सूचित किया जाता है, इसको इस तरह से लिखा जाता है। क्लियर फ्रेंड्स। अगला प्रश्न दिया गया कि मुस्लिम लीग की प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की घोषणा के बाद बिहार में पूर्ण हड़ताल किस दिन को हुई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 16 अगस्त 1946 ईस्वी को हुई थी। ऑप्शन बी राइट हो जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बिहार सोशलिस्ट पार्टी की औपचारिक स्थापना 1934 में कहाँ पर हुई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, पटना में अंजुमन इस्लामिया हॉल में। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा। क्लियर। आगे देखिए नेक्स्ट है पुंग चोलोम निम्नलिखित में से किस राज्य का नृत्य है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मणिपुर। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है, पुंग चोलोम मणिपुर से संबंधित है। प्रश्न बनता है कि किस देश ने भाषा आंदोलन के शहीदों का शहीद दिवस मनाया, जिसे अमर अक्से के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बांग्लादेश। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो यहाँ पर हम लोगों ने 50 क्वेश्चंस डिस्कस कर लिया। आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आप नीचे कमेंट करके बताएंगे कि आपने आउट ऑफ 50 से कितना स्कोर किया, आपकी स्कोरिंग क्या रही। बात करते हैं आज के क्यूज क्वेश्चंस का, जिसका राइट आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। कल के वीडियो में तो किसी ने कमेंट किया ही नहीं है, सो आई होप कि आज आप लोग जरूर करेंगे अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख रहे हैं तो। क्वेश्चन आज का ये है कि भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखें, क्योंकि यहाँ पर आपको इस तरह की रोजाना न्यू मॉक टेस्ट मिलती रहती है और साथ ही साथ गजब का एक्सप्लेनेशन भी आपको देखने को मिलता है जो कि आपके एग्जाम्स में काफ़ी यूजफुल करेगा। आप स्क्रीन पर दी गई वीडियो को देख सकते हैं, कल की क्यों कल की वीडियो को आपने नहीं देखा तो आप यहाँ से देख सकते हैं। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.